हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को Hindustan Jankari यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कैसे आप अपने मोबाइल के notification bar को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मेरे मोबाइल स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, मैं अपने मोबाइल के notification bar को कस्टमाइज करके रखा हूं। यहां दोस्तों देख सकते हैं बैकग्राउंड का कलर चेंज है और यहां आप ब्राइटनेस का कलर देख सकते हैं, यहां मैं येलो करके रखा हूं। और यहाँ आप देख सकते हैं सारे आइकन, जैसे कि दोस्तों वाईफाई, डाटा और लोकेशन का कलर देख सकते हैं यहाँ चेंज है। और दोस्तों यहाँ देख सकते हैं टैक्स का भी कलर चेंज है, वाइट कलर मैं करके रखा हूँ। इतनी नहीं दोस्तों नीचे में आप छोटा सा एक फ़ोटो भी लगा सकते हैं। और दोस्तों जो notification रिसीव होता है, जैसे कि दोस्तों यूट्यूब या कोई मैसेज और कोई एप्लीकेशन से, उसका भी कलर अलग-अलग यहाँ आपको देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों बहुत ही कमाल का ये ट्रिक है। दोस्तों एक क्लिक में आप अपने notification bar को कस्टमाइज कर सकते हैं। और दोस्तों जब आप कस्टमाइज कर लेंगे और अगर आपका दोस्त देखेंगे तो बिल्कुल ही चौंक जाएंगे और पूछेंगे भाई आप अपने notification bar का कलर कैसे चेंज किए हो, ज़रा मुझे भी बताओ। तो दोस्तों अगर आप इस ट्रिक के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों वीडियो आगे होने से पहले आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किए दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा। और चैनल पर नए आए हैं आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल notification को जरूर ऑन कर लीजिएगा। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट यहाँ आपको लिख देना, नाइस वीडियो, फैंटास्टिक वीडियो या कुछ भी एक अच्छा सा कमेंट करके यहाँ से सेंड कर देना। तो दोस्तों अब बात करते हैं कैसे आप अपने मोबाइल के notification bar को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जो एप्लीकेशन आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक। अगर आप डिस्क्रिप्शन नहीं समझते हैं, जो वीडियो अभी देख रहे हैं इस वीडियो के टाइटल बार पे आप क्लिक कीजिए, यहाँ आपको apps link देखने को मिलेगा। इस पर जैसे क्लिक करेंगे आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर चले जाएंगे, वहाँ भी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वहाँ आपको apps link देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करके ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, डाउनलोड होने के बाद दोस्तों जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ आपको नीचे में और ट्राई लिमिटेड वर्जन देखने को मिलेगा। इस पे सिंपली क्लिक कर देना या आप यहाँ से प्रीमियम वर्जन को भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं नीचे वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ एक ऐड आएगा तो आपको ऐड को कट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ जो भी परमिशन आपसे पूछा जाएगा वो परमिशन यहाँ आपको दे देना है। तो दोस्तों यहाँ आपको पांच परमिशन मांगा जाएगा, तो पांचों परमिशन को आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। तो दोस्तों मैं फटाफट सारे परमिशन को इनेबल कर देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं सारे मैं परमिशन को दे दिया हूँ। देने के बाद दोस्तों यहाँ आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ कलर को आपको चेंज करके, तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं सारे मैं परमिशन को इनेबल कर दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल में कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कलर चेंज करना है। तो दोस्तों कलर पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ आप लाइट कलर रखना चाहते हैं या डार्क कलर जो भी रखना चाहते हैं वो यहाँ से आप इनेबल कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले बैकग्राउंड का कलर मैं यहाँ चेंज कर देता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो भी कलर लेना है यहाँ आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको अप्लाई कर देना है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं notification bar का कलर चेंज हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ मैं notification bar का बैकग्राउंड का कलर चेंज करता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ मैं रेड कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं रेड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ एक्टिव टाइल कलर का है, इसको मैं यहाँ वाइट कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये आइकन का कलर वाइट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ टैक्स का कलर भी मैं यहाँ ब्लू पे जो भी कलर आपको अच्छा लगे वो कलर यहाँ आपको सेलेक्ट करना। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ येलो कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देखता हूँ येलो ठीक है, हाँ ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ ब्राइटनेस का कलर यहाँ मैं वाइट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ ब्राइटनेस का कलर वाइट देख सकते हैं आप यहाँ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको डायनेमिक कलर notification, notification जो आएगा उसका कलर क्या रखना आप चाहते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ आप इनेबल कर देंगे और आइकन को भी यहाँ आप इनेबल कर देंगे, ठीक है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से आप बैक आ जाइए। सेकेंड स्टेप में आपको यहाँ डाटा यूजेज, जितना भी दिन भर में आप डाटा यूज करेंगे मोबाइल से, वाईफाई से और जो भी यूज करेंगे वो सारे यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। यूज रिसेट जो भी करेंगे वो दिखाएगा। वार्निंग आप डाटा यहाँ ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको ये वाला ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप जो notification होता है आप ऐसे निकालते हैं ऊपर से। अगर आप लेफ्ट राइट जो भी करना चाहते हैं यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ लेफ्ट पे करता हूँ तो दोस्तों ये साइड से notification आप निकाल सकते हैं, ठीक है। राइट करेंगे तो ये साइड से कर सकते हैं। इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ रेड कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं, अभी पहले इनेबल आप कर लेंगे इसको। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं राइट हो चुका है, लेफ्ट हो गया है। नीचे से आप निकाल सकते हैं, ऊपर से निकाल सकते हैं। जैसे नीचे करेंगे तो ऊपर से निकलेगा, ठीक है। अगर यहाँ आप राइट करेंगे फिर भी इस साइड से करेंगे तो दोस्तों यहाँ हो जाएगा। तो दोस्तों ये दोनों चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। दोस्तों मैं ये इसको डिसेबल कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको कट करके यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों जैसे ये पॉप उस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ भी एक ऐड आएगा, तो ऐड को आपको कट कर देना। यहाँ भी आपको बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ देख सकते हैं फुल स्क्रीन कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, डिसेबल इनेबल, ये सब सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो ये इसको आप यूज करके आप खुद देखेंगे।
उसके बाद दोस्तों फर्स्ट ऑप्शन पे आएंगे तो दोस्तों यहाँ आप फिंगर लगा सकते हैं, ऊपर में कितना ऐप्स को शो करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं यहाँ से आप देख के अपने अनुसार से कर सकते हैं। यहाँ भी बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है, डाटा कितना यूज कर रहे हैं, बैटरी का आइकन, डाटा स्पीड, मेन्यू बटन, ये सब आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत सारे इस एप्लीकेशन के अंदर फ्यूचर है, आपको एक एक करके दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो आप खुद यूज करके आप देखेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये एप्लीकेशन। तो दोस्तों उम्मीद है आपको जरूर ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.